हाय एवरीवन, जय भारत। तो Super 3000 के इस कोर्स में आज Day 30 में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन एंड एसी का सेकेंड पार्ट। लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था हमने Day 29 में कि EMI का फर्स्ट पार्ट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और एसी के क्रॉसपॉन्डिंग। मोस्टली जो प्रॉब्लम हमने डिस्कस किए थे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के ही प्रॉब्लम डिस्कस किए थे। आज जो हम लोग मोस्टली प्रॉब्लम डिस्कस करने वाले हैं वो अल्टरनेटिंग करंट के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। कुछ प्रॉब्लम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के भी आएंगे। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 को डिस्कस करने से पहले, क्वेश्चन प्रॉब्लम डिस्कस करने से पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं कुछ कॉन्सेप्ट की बात। कुछ कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लेते हैं। अपने को मालूम है कि किसी भी क्वांटिटी की अगर एवरेज वैल्यू फाइंड करनी, जैसे एवरेज करंट फाइंड करनी है अपने को, तो एवरेज करंट को हम लोग इस तरह से फाइंड कर सकते हैं, 1 by T integration of I D T, जहाँ पर टी उसका टाइम पीरियड होगा, उसकी एवरेज वैल्यू। एवरेज वैल्यू के डेफिनेशन वगैरह मालूम है क्या होती है average value. Similarly RMS value के डेफिनेशन मालूम है अपने को। आरएमएस वैल्यू को डिफाइन किया गया इस टाइप से कि इंटीग I R M S जो हो जाएगी वह square root of 1 by T integration of I square D T हो जाएगी। क्लियर? और फॉर साइनसॉइडल वेव, अगर कोई साइनसॉइडल वेव दी गई हो, साइनसॉइडल अपने पास टाइम वेरिंग क्वांटिटी दी गई हो, तो उसके साथ आरएमएस वैल्यू जो होती है वो I peak divide by root two होती है, जहाँ पर आई पीक कहाँ से फाइंड करेंगे, वह एम्पलीट्यूड वाली वैल्यू हो जाएगी। एम्पलीट्यूड वाली जो इक्वेशन होती थी I equal to I naught sine omega T, वहाँ पर आई नॉट क्या होता था, आई not he represent करेगा अपने को peak value. Clear? Power in AC circuit, जब एसी सर्किट में बात करेंगे हम लोग, पावर की वैल्यू क्या हो जाएगी, V R M S I R M S into cos phi, जहां पर V R M S applied voltage है, I R M S circuit में करंट की वैल्यू है, और कॉस फाई वोल्टेज और करंट के बीच की फेज डिफरेंस है। फाई जो है phase difference between voltage and current. मैं इस पॉइंट को मेंशन कर दूं यहाँ पर, phi the, phi the phase difference between, phase difference between, between V and I, voltage और करंट के बीच में जो फेज डिफरेंस है उस फेज डिफरेंस को फाई लिख रहे हैं। अगर सीरीज सर्किट की बात करेंगे, एलसीआर सर्किट दिया गया अपने को और सीरीज सर्किट दिया गया है, तो उसकी इंपिडेंस जो हो जाएगी Z equal to square root of R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, जहां पर एक्सएल किसको बोलते हैं हम लोग, ये इंडक्टिव रिएक्टेंस, जिसको कि हम लोग XL equal to omega into L लिखेंगे, और एक्ससी क्या है, एक्ससी, एक्ससी को हम लोग कैपेसिटिव रिएक्टेंस बोलते हैं, जो कि एक्ससी की वैल्यू 1 बाई ओमेगा सी हो गई। आगे हम लोग बात करते हैं पावर फैक्टर की बात करेंगे। पावर फैक्टर क्या होता है? पावर फैक्टर का मतलब जो भी अपने पास वोल्टेज और करंट के बीच में जो फेज डिफरेंस आई थी, उस फेज डिफरेंस करस्पॉन्डिंग उसकी कॉस ऑफ थीटा की वैल्यू जो आएगी, कॉस ऑफ फाई की जो वैल्यू आएगी, उसी को हम लोग पावर फैक्टर बोल रहे हैं। सिर्फ ध्यान दें कि पावर की वैल्यू डीसी सर्किट के लिए क्या होती थी, डीसी सर्किट के लिए पावर की value V into I type की होती थी, इसमें एक टर्म मल्टीप्लाई हो गया है कॉस फाई, इसलिए कॉस फाई को पावर का फैक्टर बोल रहे हैं। क्लियर। इंपिडेंस ट्रायंगल आपको याद होगी, सीरीज सर्किट के लिए इंपिडेंस ट्रायंगल हम लोग इस तरह से बना सकते हैं। ये आर है, ये एक्सएल माइनस एक्सी हमने कंसिडर किया हुआ है कि एक्सएल की वैल्यू ज़्यादा है एक्सी से, तो इस केस में ऐसी आ जाएगी। तो कॉस फाई की वैल्यू लिख सकते हैं कि cos phi equal to R by Z, तो पावर फैक्टर को हम लोग आर डिवाइडेड बाई जेड भी लिख सकते हैं। क्लियर। वॉटलेस करंट की बात करेंगे, करंट का वो कंपोनेंट जो कि पावर में पार्टिसिपेट नहीं करता है। ध्यान दे तो पावर की जो इक्वेशन लिखी है उसमें I R M S cos phi है, यानी कि कॉस फाई वाला पार्टिसिपेट कर रहा है पावर के टर्म में, लेकिन साइन फाई वाला पावर के टर्म में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, इसलिए आई साइन फाई को हम लोग वॉटलेस करंट बोलेंगे, ये पावर में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। क्लियर। आगे बात करेंगे हम लोग रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे। एंगुलर फ्रीक्वेंसी जो होती है रेजोनेंट, ये one by root L C होती है, और ये तब होता है जब सर्किट में एक्सएल और एक्सी की वैल्यू इक्वल हो जाती है। और इस केस में जेड की वैल्यू, अगर सीरीज सर्किट है जेड की वैल्यू मिनिमम होगी, और अगर अपने पास पैरेलल सर्किट है एलसीआर तो उस केस में जेड की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी। क्लियर। रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी जब होगी, जब रेजोनेंट होगा सर्किट में, तो उस केस में सर्किट में जो जेड की वैल्यू होगी, जेड की वैल्यू आर के इक्वल हो जाएगी, क्योंकि एक्सएल और एक्सी इक्वल हो जाएगी, तो जेड इक्वल टू आर हो जाएगा। शरीर सर्किट जो है वो प्योर का प्योर रेजिस्टिव हो जाएगा। बैंडविड्थ की बात करेंगे, बैंडविड्थ का मतलब कैसे डिफाइन किया था, बैंडविड्थ क्या होती है आपको मालूम है क्या? बैंडविड्थ का मतलब कि फ्रीक्वेंसी की वो रेंज जिसके करस्पॉन्डिंग सर्किट में पावर की वैल्यू मैक्सिमम पावर की हाफ से ज़्यादा हो, या इसी को डिफाइन किया गया होगा कि सर्किट में फ्रीक्वेंसी की वो रेंज जिसके करस्पॉन्डिंग सर्किट में करंट की वैल्यू अपने मैक्सिमम करंट का वन बाई रूट टू से ज़्यादा, उसी फ्रीक्वेंसी रेंज को हम लोग बैंडविड्थ बोलते हैं, जो कि आर डिवाइडेड बाई एल के इक्वल आती है। इसके करस्पॉन्डिंग क्वालिटी फैक्टर डिफाइन की गई थी। क्वालिटी फैक्टर जो होगी वो resonant frequency divided by bandwidth के इक्वल होगी, और इसको सॉल्व करेंगे तो resonant frequency one by root L C और bandwidth R divide by L के इक्वल होती है। ट्रांसफार्मर की बात की जाए तो ट्रांसफार्मर में स्टेप अप ट्रांसफार्मर हो सकता है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हो सकता है। वो डिपेंड करेगा कि प्राइमरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है कि सेकेंडरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है। अगर हम लोग बात करें कि प्राइमरी की वोल्टेज और सेकेंडरी की वोल्टेज का जो रेशियो होता है वो उनकी नंबर ऑफ टर्न्स के रेशियो के इक्वल होता है। वी प्राइमरी, प्राइमरी में जो, जो वोल्टेज क्रिएट किया गया, जो वोल्टेज डेवलप हो, जो वोल्टेज फेड की गई है, जो वोल्टेज अप्लाई की गई है, डिवाइड बाय सेकेंडरी में जितना वोल्टेज इंड्यूस हुआ है, ये इक्वल होगा number of turns in primary divide by number of turns in secondary. Clear है? यहाँ से हम लोग ऐसा लिख सकते हैं। ये सारे कॉन्सेप्ट यूज किए जाएंगे अपने को इस एसी सर्किट के करस्पॉन्डिंग। तो या हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग में ध्यान देंगे क्या क्या बोला जा रहा है। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही दिया गया अपने को।
ये क्वेश्चन में बोला गया कि एसी सोर्स की बात की गई है, अल्टरनेटिंग वोल्टेज दिया गया 220 साइन ऑफ 100 ओमेगा टी लिखना, 100 पाई टी लिखना चाहिए। यहाँ पर ये पाई है, ये ध्यान देंगे, ये ए नहीं है, ये पाई है, ये पाई है, 100 pi T। Voltage applied to a purely resistive load of 50 ohm, clear, 50 ohm में ये अप्लाई किया गया। तो क्या पूछा गया है, find the time taken for the current to rise from half of the peak value to the peak value. Simple सा क्वेश्चन है, ध्यान दें क्वेश्चन में क्या करंट की बात करनी है तो I equal to V divide by R हो जाएगी। Actually V divide by Z होगी तो Z जो है वहां पर R के इक्वल ही है क्योंकि प्योरली रेजिस्टिव है, प्योरली रेजिस्टिव है तो क्या हो जाएगी अपने पास 220 डिवाइड बाई 50 साइन ऑफ 100 पाई टी, ऐसा हो जाएगा क्या। साइन का ही फंक्शन आएगा, ये साइन का ही फंक्शन आएगा। तो साइन की जो ग्राफ फॉर्म करेंगे अगर हम लोग, ये करंट वर्सेस टाइम ग्राफ की मैं बात करूं तो ये ग्राफ ऐसा आएगा। क्या क्वेश्चन में बोला गया है कि टाइम की वैल्यू ताकि ये अपनी करंट की हाफ वैल्यू से मैक्सिमम वैल्यू तक पहुंच जाए। तो करंट की हाफ वैल्यू कब आएगी? करंट की हाफ वैल्यू तब आएगी जब ये ओमेगा टी जो लिखा गया, ओमेगा टी की जगह पर क्या आ जाए, ओमेगा टी के जगह पर, ओमेगा टी के जगह पर अगर अपने पास ओमेगा टी के जगह पर कहीं वो 30 डिग्री हो जाएगा तो साइन 30 की वैल्यू वन बाई टू होती है। ये वाली करंट है आई नॉट, ये वाला करंट है आई नॉट, सही है, ये आई नॉट है। आई नॉट कब आएगा? जब एंगल की वैल्यू 90 डिग्री हो। इसका मतलब ये वाला टर्म कितना हो जाना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए। अभी कितना है ये, कहाँ से कहाँ तक ये आई नॉट बाई टू है, तो यहाँ पर एंगल कितनी होनी चाहिए, 30 डिग्री होनी चाहिए और ये 90 डिग्री होना चाहिए। इसका मतलब यहाँ से यहाँ तक डिफरेंस कितना, 60 डिग्री। इसका मतलब ओमेगा टी कितनी होनी चाहिए, 60 डिग्री। 60 का मतलब पाई बाई थ्री होनी चाहिए। सॉल्व कर लेते हैं, ओमेगा कितनी दी गई है, 100 पाई दी गई है। टी की वैल्यू को डेल्टा टी लिख दिया, ये पाई बाई थ्री हो गई। समझ में आ रहा है क्या? पाई टू पाई गायब हो जाएगी, डेल्टा टी कितनी हो जाएगी, one by three into ten to the power minus two, इसको लिख सकते हैं थ्री पॉइंट थ्री मिली सेकेंड, यानी कि इतने टाइम के बाद वो अपने हाफ वैल्यू से मैक्सिमम वैल्यू को रीच कर जाएगी। क्लियर है? सिंपल सा था, आप इसको सोच सकते थे एसएचएम से भी सर्कल डायग्राम ड्रॉ करके सोच सकते हैं। कैसे सर? सर्कल डायग्राम से सोचा जाए, जैसे सर्कल ड्रॉ कर लिया हमने, पार्टिकल पहले कहाँ पर था, 30 डिग्री एंगल था, यानी कि पार्टिकल कहीं यहाँ पर था, ये वाला एंगल 30 डिग्री मीन्स ये वाला एंगल 60 डिग्री, ये एम्पलीट्यूड की पोजीशन होती थी। अभी हाफ वैल्यू है, ये ए बाई टू पर है, तो हाफ वैल्यू से मैक्सिमम वैल्यू जाना है तो कितना एंगल कवर करना पड़ेगा, 60 डिग्री, तो ओमेगा टी की वैल्यू 60 डिग्री लिख सकते हैं, सॉल्व हो जाएगी। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, क्वेश्चन में बोला गया अपने को small circular loop of wire of radius A, EMI का क्वेश्चन आ गया अपने पास, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का दिया गया है, स्मॉल सर्कुलर लूप दिया गया, ठीक है, जो जो क्वेश्चन में बोला गया है वो ड्रॉ कर लो। रेडियस ए दिया गया, located at centre of a much larger circular loop, ठीक है, एक लूप दे दिया गया पहले तो जिसकी रेडियस बी है, इसी के सेंटर पर एक छोटा सा लूप वाला, छोटा सा रेडियस वाला लूप दिया गया है ए रेडियस का। The two loops are in the same plane, the outer loop of radius B carrying an alternating current, इसमें करंट I कैरी किया जा रहा है, आई की इक्वेशन दी गई है। The EMF induced in the smaller inner loop is nearly, इसमें ईएमएफ की वैल्यू फाइंड करनी है, इसका मतलब फ्लक्स फाइंड करना है, फ्लक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे ईएमएफ मिल जाएगी। तो फ्लक्स फाइंड करने के लिए फ्लक्स लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, आउटर वाले का मैग्नेटिक फील्ड वहां पर, और सिंस इसकी रेडियस स्मॉल दी गई है, लूप स्मॉलर दिया गया, इसका मतलब हम लोग मान सकते हैं कि जस्ट सेंटर पर है, इसका मतलब अपने को मैग्नेटिक फील्ड इसकी सेंटर वाली लिखनी पड़ेगी। तो कितना लिखेंगे, mu naught I divide by two, R की वैल्यू बी हो गई, ये बी हो गया उसका, ये बी मैग्नेटिक फील्ड हो गया, into area vector pi A square हो जाएगा। आई की वैल्यू पुट कर देते हैं, क्या हो जाएगी, mu naught pi A square divide by two B, और आई की equation I naught cos of omega T. अब क्या करना है अपने को, फ्लक्स मालूम हो गई तो ईएमएफ की मैग्नीट्यूड ही लिखूंगा मैं, तो ईएमएफ का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, mu naught pi A square I naught divide by two B. Flux मालूम है तो फ्लक्स से ईएमएफ कैसे, EMF equal to d phi by d T, magnitude के साथ, अदरवाइज इक्वेशन के साथ लिखेंगे, साइन के साथ लिखेंगे तो ईएमएफ की value minus of d phi by d T होती है। तो मैग्नीट्यूड में कितना आ जाएगा, ओमेगा बाहर आ गया, कॉस ओमेगा टी का साइन ऑफ ओमेगा टी हो जाएगा। अपने को सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करनी है, क्लियर है। कितनी आ जाएगी वैल्यू देखो तो कुछ ऑप्शन आ गया क्या, mu naught pi, mu naught I naught pi A square by two B होना चाहिए, टू बी कहीं पर है क्या, टू बी यहाँ है, टू बी यहाँ है, यहाँ पर साइन ओमेगा टी, वहाँ कॉस ओमेगा टी, इसी ऑप्शन की बात करते हैं। Pi mu naught I naught A square by two B omega sine omega T, A option आ जाएगी अपने पास, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, क्वेश्चन नंबर थ्री में ध्यान देंगे। बोला गया कि एक साइनोसॉइडल वोल्टेज दी गई है hundred sine of omega T, ये ओमेगा लिख दिया गया अपने को, is applied across a pure inductance of L equal to इतनी दी गई है, एल की इक्वेशन दी गई है अपने को। तो करंट थ्रू द कॉइल, तो since V L equal to, since ये इंडक्टर हो गया, इसी इंडक्टर के क्रॉस ये वोल्टेज अप्लाई की गई है, ये वोल्टेज अप्लाई की गई है। बहुत सारे मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। एक तो ऐसा इक्वेशन लिख सकते हैं कि सिंस वी एल जो होती है वो L D I by D T के इक्वल होती है, क्या V L equal to L D I by D T होती है, clear. Minus L D I by D T लिखना चाहिए क्या अपने को, minus L D I by D T लिखना चाहिए, plus L D I by D T सही लिखा है अपने को। ये वाली वोल्टेज और ये वाली वोल्टेज दोनों इक्वल होगी। ये वाली voltage L D I by T, magnitude L D I by D T लिखते थे और प्लस और माइनस साइन तो हम लोग देखते थे कि करंट इंक्रीज करे डिक्रीज करे, उससे देखते थे। ओके, तो वी एल कितना दिया गया है अपने को, किसकी इक्वेशन चाहिए, करंट की इक्वेशन। तो डी आई कितना हो गया, वो V L by L into D T हो गई। वी एल कितना दिया गया, हंड्रेड डिवाइड बाई एल कितना दिया गया, zero point zero two into cos sine of five hundred T into D T. तो करंट चाहिए तो क्या करूँ अब, करंट चाहिए तो इसी को इंटीग्रेट कर दूँ, hundred divide by zero point zero two integration of sine of five hundred T D T. Solve किया जाए इसको तो hundred divide by zero point zero two sine का हो जाएगा minus of cos five hundred T divide by five hundred, ऐसा ही ना। आगे सिंप्लीफाई करें इसी को तो क्या हो जाएगी, देखो तो ये कैंसिल आउट हो गया, ये कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, टेन ऊपर चला जाएगा, ten in minus ten cos of five hundred T हो जाएगी। ये अपने पास फाइनल आंसर आ जाएगी। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या minus ten cos of five hundred T, B option answer हो जाएगी। क्लियर है। आगे बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में ध्यान देंगे तो क्वेश्चन में क्या बोला गया है, in an AC circuit the voltage applied is E, E का इक्वेशन दिया गया applied voltage, the resulting current, current की इक्वेशन दी गई अपने को, पावर कंजम्पशन, तो पावर क्या होती है, power in AC circuit V R M S I R M S into cos of phi, सही क्या, वी आर एम एस कितना हो गया, सिंस एम्पलीट्यूड इसकी ई नॉट है पीक वैल्यू, तो R M S value E naught by root two, इसकी पीक वैल्यू आई नॉट है तो I naught by root two, और दोनों के बीच का फेज डिफरेंस ये साइन का फंक्शन है, ये sine omega t minus pi by two है, इसका मतलब दोनों के बीच का phase difference pi by two, तो cos pi by two zero होती है, पावर की वैल्यू जीरो हो जाएगी, ऑप्शन सी अपने पास आ जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं, क्वेश्चन में बोला गया है a part of a complete circuit is shown, In the figure at some instant the value of current I, current I की वैल्यू दी गई अपने को, करंट I की वैल्यू दी गई अपने को, क्या दी गई है current I is 1 ampere, I 1 ampere दिया गया, यही करंट I दिया गया है, ठीक है। एंड इज डिक्रीजिंग, डिक्रीज कर रहे है, इसका मतलब D I by D T क्या है, D I by D T decrease कर रहा है, करंट डिक्रीज कर रहा है, इसका मतलब D I by D T negative minus ten to the power two हो गया। The value of potential difference V P minus V Q, V P minus V Q क्या होगी, क्लियर है। तो V P minus V Q का मतलब क्या, फाइनल पॉइंट P है, इनिशियल पॉइंट Q है, तो Q पॉइंट से स्टार्ट करके इधर चलना स्टार्ट करते हैं, तो VQ से स्टार्ट किया, ये प्लस होगा, ये माइनस, क्योंकि करंट इधर जा रहा है, माइनस ऑफ आई आर हो गया, टू इंटू आर टू हो गया, और आई की वैल्यू 1 एम्पियर है, आई इंटू आर। ये माइनस है प्लस, ये माइनस है, ये प्लस है, तो माइनस से प्लस जा रहे हैं, तो प्लस ऑफ 30। करंट डिक्रीज कर रहा है, करंट डिक्रीज कर रहा है तो उसको सपोर्ट करेगा, ये माइनस रहेगा, ये प्लस हो जाएगा, तो माइनस से प्लस जा रहे हैं तो इसकी मैग्नीट्यूड कितनी लिखेंगे, plus of magnitude of L D I by D T लिखेंगे। आपको मालूम होनी चाहिए कहाँ पहुँच गए, ये पॉइंट पी पर, कि पोटेंशियल डिफरेंस जब भी लिखते हैं वी एल की वैल्यू हम लोग magnitude of L D I by D T लिखते हैं और डिसाइड करते हैं कि इंक्रीज कर रहा है डिक्रीज कर रहा है, उससे करस्पॉन्डिंग मॉडुलस साइन से उसको बाहर कर लेते हैं। अपने को V P minus V Q चाहिए तो V P minus V Q कितनी आ गई, ये 30 माइनस टू ट्वेंटी एट हो गई। करंट डिक्रीज कर रहा है, इसका मतलब मॉडुलस साइन ये वाले टर्म निगेटिव है, इसका मतलब मॉडुलस साइन से बाहर आएगा तो माइनस के साथ बाहर आएगा, कितना माइनस ऑफ एल, एल कितना है 50 into D I by D T, D I by D T कितनी है minus ten to the power two, ये मिली वोल्ट में है, ये मिली वोल्ट में, मिली हेनरी में है, तो ten to the power minus three एक और आएगा, ये मिली हेनरी करस्पॉन्डिंग। देखो मैं यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ, कंफ्यूजन ना हो। ये 50 into ten to the power minus three है, ये माइनस कहाँ से आया है, मॉडुलस वाले से, into D I by T कितनी है, minus ten to the power two है। सॉल्व करेंगे कितनी आ जाएगी, 28 माइनस ये कितनी हो गई 5, प्लस में हो गया ना 5 into ten to the power minus three two zero ten to the power zero हो जाएगी। कितनी हो जाएगी ये थर्टी थ्री, थर्टी थ्री आ जाएगी, वोल्ट में आ जाएगी, 33 वोल्ट में आ जाएगी, 33 वोल्ट आ जाएगी। तो फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, 33 हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ये समझ में आया ना अपने को कि वोल्टेज जो लिखते हैं इंडक्टर के क्रॉस हमेशा ही modulus of L D I by T. मैं यहाँ पर फिर से एक्सप्लेन कर दूं, अगर अपने पास ये इंडक्टर दिया गया हो, अगर अपने पास एक इंडक्टर दिया गया हो, अगर अपने पास ये इंडक्टर दिया गया तो हमेशा ही ध्यान देंगे क्या करना है अपने को। करंट इसमें अगर आई है तो करंट इंक्रीज कर रहा है, मैं मान लेता हूँ कि करंट इंक्रीज है तो ये प्लस होगा, ये माइनस होगा, और यहाँ पर वोल्टेज की value L D I by D T का मैग्नीट्यूड, और सिंस करंट इंक्रीज कर रहा है इसलिए D I by D T positive होगी, इसलिए ये वैल्यू कितनी आएगी, L D I by D T ही आएगी। लेकिन अगर यही करंट मान लिया जाए, यहाँ समझा जाए कि यही इंडक्टर दिया गया हो और करंट इसमें जो फ्लो कर रही है आई वो डिक्रीज कर रही हो, करंट डिक्रीज करे तो डिक्रीज करे तो उसको सपोर्ट करेगा, या माइनस हो जाएगा या प्लस हो जाएगा, और वी एल इक्वल टू जो हो जाएगी L D I by D T का मैग्नीट्यूड, और यहाँ पर D I by D T negative है क्योंकि करंट डिक्रीज कर रहा है, इसलिए इसकी मैग्नीट्यूड की वैल्यू ही minus L D I by D T आ जाएगी। क्लियर है ये कॉन्सेप्ट? वही कॉन्सेप्ट यहाँ यूज किया गया है। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखा जाए, क्वेश्चन की बात की जा रही है, एसी सर्किट दिया गया जिसमें रेजिस्टेंस आर है, कैपेसिटेंस दिया गया है और एल दिया गया है। तो क्वालिटी फैक्टर की बात की गई है। क्वालिटी फैक्टर कैसे डिफाइन कर किया गया था? क्वालिटी फैक्टर डिफाइन किया गया था resonant frequency divided by bandwidth, और resonant frequency one by root L C होती है और bandwidth R divide by L होती है। ये सारा फॉर्मूला डिस्कस किया जा चुका है आपको। क्लियर? फॉर्मूले आपको मालूम रखने पड़ेंगे ये कुछ टर्म। तो क्वालिटी फैक्टर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एल एक ऊपर चला जाएगा तो one by R root of एक एल बचेगा ऊपर में और एक सी बचेगा। सारी वैल्यू को पुट किया जाए one by hundred root of L कितना है एट्टी मिली हेनरी, तो eighty into ten to the power minus three, C कितना है टू माइक्रोफराड, तो two into ten to the power minus six. Solve किया जाए इसको वन बाई हंड्रेड ये फोर्टी हो गया, तो कितना हो गया root of four into ten to the power minus two कर दिया, इस जीरो को बाहर इसके साथ रख दिया तो ten to the power minus two और ten to the power minus six, ten to the power minus eight हो गया। सॉल्व करेंगे तो ये कितनी आ जाएगी वन बाई हंड्रेड, सही लिखा है ना, माइक्रो लिखा हुआ, मिली लिखा हुआ है, सब कुछ सारा सब कुछ वैल्यू सही लिखा हुआ है। वन बाई हंड्रेड, टू से फोर्टी गया, जीरो उधर चला गया, ten to the power minus two हो गई वो, सिक्स उधर गया, प्लस सिक्स ना गलत कर दिया यहाँ पर, यहाँ पर गलत कर दिया, minus two plus six four हो जाएगा, सही। तो one by hundred into two, ten to the power four का ten to the power two बाहर आएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। फाइनल आंसर क्या आ गई टू। क्वालिटी फैक्टर इस सर्किट की टू है। इस गिवन वैल्यू के लिए क्वालिटी फैक्टर जो होगी उसकी वैल्यू टू होगी। सिंपल सा फॉर्मूला याद रखना था अपने को। आगे क्वेश्चन में क्या बोला गया है, एक सीरीज एल आर सर्किट दिया गया जिसको कनेक्ट किया गया किसके साथ, एक बैटरी के साथ कनेक्ट किया गया, सीरीज एल आर सर्किट, ठीक है, ये एल आर हो गई और ये इंडक्टर हो गई, इसको कनेक्ट किया गया है एक वोल्टेज सोर्स के साथ, And switch on किया जा रहा है किस किस टाइम पर, टी इक्वल टू जीरो पर इसको स्विच ऑन किया जा रहा है, टी इक्वल टू जीरो पर ये एल हो गई, ये आर हो गई, वोल्टेज सोर्स वी हो गया। तो करंट इसमें ग्रो करेगा, करंट इसमें ग्रो करेगा। इस करंट की इक्वेशन की मैं बात करूं, करंट का जो इक्वेशन आएगा वो V by R I infinity. Last lecture में हमने E M I S C के करस्पॉन्डिंग हमने ये इक्वेशन डिराइव की थी, I infinity into one minus e to the power minus t by tau, जहां पर टाउ किसके इक्वल है, एल बाई आर के इक्वल है। क्लियर है? तो क्या बोला गया है कि then the time at which the energy stored in inductor reaches one by N times of its maximum value. Maximum energy कितनी स्टोर की जा सकती है, तो मैक्सिमम एनर्जी की बात करेंगे, यू मैक्सिमम की बात करेंगे उसमें इंडक्टर में, तो हाफ एल आई मैक्सिमम लिखेंगे हम लोग। और मैक्सिमम करंट कितना हो सकता है, मैक्सिमम करंट तब होगा जब इसकी रेजिस्टेंस की वैल्यू या स्मूथ वायर की तरफ बिहेव करेगा लॉन्ग टाइम के बाद। तो मैक्सिमम करंट होगी कितनी, वन बाई टू। देख सकते हैं इस करंट के इक्वेशन से maximum current V by R होने वाले, तो half L into V by R का होल स्क्वायर, ये मैक्सिमम एनर्जी होगी। आपने को कितनी एनर्जी होनी चाहिए, एनर्जी इन इंडक्टर क्या होनी चाहिए, one by N times of U maximum. तो यू की वैल्यू लिख सकता हूँ कि उस टाइम पर मान लेता हूँ कि करंट की वैल्यू कुछ आई रही होगी, तो half L I square one by N, इसको लिख सकता हूँ half L into I maximum, इसका मतलब we by are का whole square. Half L I cancel out हो जाएगी दोनों से, तो आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one by root N into V by R आ जाएगी, क्या सही ना। अब इस करंट के इक्वेशन में ये वाला करंट का इक्वेशन पुट कर देता हूं, अपने को टाइम की वैल्यू मिल जाएगी। तो क्या करेंगे हम लोग, I equal to, since I equal to equation जो होती है वो V by R into one minus e to the power minus t by tau, tau के वैल्यू लास्ट में पुट कर सकते हैं हम लोग। आई कितना है यहाँ पर, V by R root N यहाँ पर है, ये इक्वल हो गया V by R into one minus e to the power minus t by tau. V by R cancel out हो जाएगा, क्या बचेगा क्या अपने पास, one by root N equal to one minus e to the power minus t by tau. और भी सिंप्लीफाई करो इसको, इसको लिख सकता हूँ e to the power minus t by tau equal to one minus one by root N. तो क्या बचेगा देखो यहाँ से, यहाँ से देखो क्या लिख सकता हूँ मैं कि e to the power minus t by tau जो होगी वो root N minus one divide by root N के इक्वल होगी। दोनों side log base e count कर लिया तो माइनस टी बाई टाउ जो हो जाएगी वो L N of Root n minus one divide by root n के इक्वल। तो यहाँ से टी की जो वैल्यू आ जाएगी, माइनस इसके साथ लेकर जाता हूँ, टाउ से मल्टीप्लाई करता हूँ, tau L N of minus इसके साथ ले जाऊँगा तो ये ऊपर नीचे हो जाएंगे, root n divided by root n minus one हो जाएगी, और टाउ की वैल्यू क्या पुट कर दूंगा, L by R L N of root n divided by root n minus of one. ये अपने पास फाइनल टाइम की वैल्यू आ जाएगा। ऐसा कोई ऑप्शन दिया गया है क्या, रूट एन ऊपर होना चाहिए, रूट एन ऊपर में है यहाँ पर, L by R A option आ जाएगी। क्लियर है? तो इस टाइप से हम लोग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर? और भी आगे प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। ओके, इस प्रॉब्लम में बोला गया है कि एक इंडक्टर दिया गया है जी कॉइल की रिएक्टेंस दी गई है। क्लियर? ये रिएक्टेंस नहीं लिखना चाहिए अपने को, ये इम्पीडेंस लिखना चाहिए अपने को। ये इम्पीडेंस दी गई है, ये इम्पीडेंस दी गई है, इम्पीडेंस दी गई है, रिएक्टेंस नहीं करेंगे इसको, इसको इम्पीडेंस लिखेंगे। क्या है कुछ क्वेश्चन में बोली गई है। इम्पीडेंस इसका हंड्रेड ओम दिया गया, ठीक है। तो जेड की वैल्यू लिख ली हमने, ये हंड्रेड दिया है। इंडक्टर दिया गया है। इंडक्टर का मतलब क्या हुआ, इंडक्टर का मतलब रियल इंडक्टर की बात की गई है, क्योंकि आगे बोला गया है कि जब अप्लाई किया जाए तो वोल्टेज जो लीड कर रहा है 45 डिग्री, जबकि वोल्टेज जो होता है वो इंडक्टर में लीड कर रहा होता है। यहाँ पर बोला गया कि 90 डिग्री से लीड करता है, जबकि यहाँ पर कितने से दिया गया है, 45 डिग्री से ही बोला गया है। इसलिए उस इंडक्टर में कुछ रेजिस्टेंस भी रही होगी। ये एक्सएल होगा और ये आर रही होगी। क्लियर? तो जेड थाउजेंड हंड्रेड है, जेड का मतलब क्या, XL square plus R square का स्क्वायर रूट, ये हंड्रेड है। क्लियर है? आगे बोला गया है कि जो फेज डिफरेंस है 45 डिग्री, इसका मतलब फाई की वैल्यू कितनी है, phi equal to 45 degree. अपने को इंपीडेंस ट्रायंगल याद है क्या, इंपीडेंस ट्रायंगल ऐसा हो जाएगा, ये आर हो गई, सिंस कैपेसिटेंस है नहीं तो एक्स ही नहीं होगी, सिर्फ एक्सएल होगा, और ये वाली एंगल 45 डिग्री है, ये जेड है। इसका मतलब एक्सएल और आर दोनों की वैल्यू सेम होगी। इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ ये रूट टू एक्सएल हो गई जो कि हंड्रेड हो गई। अपने को फाइंड क्या करना है, the self inductance of coil. इसका मतलब एक्सएल को मैं ओमेगा इंटू एल लिख सकता हूँ क्या, ओमेगा इंटू एल हो गई जो कि हंड्रेड हो गई। तो एल की value hundred divide by root two times of omega, omega कितनी हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी थाउजेंड हर्ट्स, ओमेगा को लिख सकते हैं two into pi into F, F की वैल्यू थाउजेंड पुट कर देंगे। क्लियर है? सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगी, कितनी आ जाएगी देखो, one divided by twenty root two pi. इसी को सॉल्व कर लेना है, जो भी आंसर आ जाए आपको सॉल्व करने आ जाएगी, ये खुद से आप सॉल्व कर लेंगे, जो भी आंसर आ जाएगी, ऑप्शन जो, जो भी आ रही हो इसकी खुद से देख लेंगे आप, इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ऑप्शन आ जाएगी अपने पास। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बोला गया कि consider the L R circuit, ध्यान दें कि डीसी वोल्टेज सोर्स अप्लाई किया गया है, यानी कि ग्रोथ ऑफ करंट की बात की जाएगी, क्लियर है। If the switch S is closed at t equal to 0, then the amount of charge that passes through the battery between t equal to 0 and t equal to L by R, L by R का मतलब टाउ हो गया, यानी कि स्टार्टिंग से वन टाइम कांस्टेंट में कितना चार्ज फ्लो करके जाएगा ये बैटरी के थ्रू, यही पूछा गया है। तो पहले तो करंट की इक्वेशन इसकी क्या होगी, करंट की जो इक्वेशन होगी I इक्वल टू लिखेंगे हम लोग steady state current V divide by R, E divide by R कर देता हूँ, E divide by R into one minus E to the power minus T by tau हो गई, यही करंट की इक्वेशन होगी। इस करंट को लिख सकता हूँ मैं D Q by D T और डी टी को उधर मल्टीप्लाई कर दूँ, one minus E to the power minus T by tau into D T कर दिया। इसी को इंटीग्रेट कर देते हैं, ये तो कांस्टेंट है, इसको सिर्फ इंटीग्रेट करना पड़ेगा। कहाँ से कहाँ तक मैं स्टार्टिंग में टाइम जीरो थी और कितने टाइम तक, वन टाइम कांस्टेंट तक, तो ये डेल्टा क्यू कितनी आ जाएगी, डी क्यू का इंटीग्रेशन डेल्टा क्यू हो जाएगा। इसको हम लोग इंटीग्रेट कर लेते हैं, ई बाई आर कांस्टेंट है, इसका इंटीग्रेशन पड़े तो डी टी का इंटीग्रेशन टी हो गया माइनस इसका integration E to the power minus T by tau divide by coefficient से डिवाइड करना पड़ेगा, माइनस वन बाई टाउ से डिवाइड करना पड़ेगा जीरो से टाउ तक। वैल्यू पुट कर देते हैं ई बाई आर, टी कितना हो गया, टाउ हो गया, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगी, plus tau E to the power, पहले पुट करते हैं, टाउ पुट करेंगे तो E to the power minus one और जीरो पुट करेंगे तो वन, सॉल्व कर लिया जाए, ये वैल्यू आ जाएगी ई बाई आर. देखे तो ये वाली कैंसिल आउट हो जाएगी क्या, टाउ इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या, टाउ डिवाइड बाई ई। तो डेल्टा क्यू कितनी आ गई, डेल्टा क्यू की वैल्यू जो आ जाएगी E divided by E into R, और टाउ की वैल्यू क्या लिखूं मैं, टाउ की value L divide by R. कितनी आ गई इक्वेशन, डेल्टा क्यू जो आ गई अपने पास वो E L divide by E की वैल्यू को 2.73 लिख सकते हैं क्या, 2.7 इंटू आर स्क्वायर, ये अपने पास फाइनल आंसर हो जाएगी। क्लियर है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, ऑप्शन कुछ ऐसा दिया गया है E L divide by 2.7 R square, B option दिया गया है, बी ऑप्शन हो जाएगी, बी ऑप्शन हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन में बोला गया है कि एक सर्किट दी गई है अपने को, ये वोल्टेज सोर्स दिया गया है, कैपेसिटेंस की वैल्यू दी गई है अपने को, रेजिस्टेंस दिया गया है, इंडक्टेंस दी गई है, सारी रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस दिया गया है। Current in L R path is I one, L R path में करंट बोली गई, इसमें करंट कौन सा है, I one है, ठीक है, I one current हो गया इधर मान लिया। और सी आर टू पाथ में करंट जो है वो आई टू है। The voltage of A C source is given by two hundred root two sine hundred T, clear है। तो phase difference between I one and I two, I one और आई टू में फेज डिफरेंस फाइंड करना है। ये सब कुछ ऐसे ही दिया गया है। एक्चुअली में फेज डिफरेंस की बात करना है, इसका मतलब दोनों जेड में कितना फेज डिफरेंस होगा यही फाइंड कर लेना है। सबसे पहले तो ध्यान दिया जाए जेड वन की वैल्यू फाइंड की। जैसे मान लेते मान लेता हूँ कि ये दोनों मिल करके जेड वन बनाएंगे और ये दोनों मिल करके जेड टू बनाएंगे, ऐसा मैंने मान लिया। तो जेड वन की बात करो, जेड वन कैसे आएगा, इंपिडेंस ट्रायंगल बना लिया जाए हम लोग। ये एक अपने पास आर वन हो गई, आर वन कितना दिया गया है, आर वन टेन दिया गया है। और ये एक्सएल हो गई, एक्सएल कितना लिखेंगे हम लोग, ओमेगा इंटू एल, ओमेगा कितनी है हंड्रेड, यही ना ओमेगा है, ओमेगा हंड्रेड। और एल की वैल्यू कितनी है इसकी, एल जो है root three, root three by ten, तो टेन रूट थ्री हो जाएगी। तो ये जेड वन हो जाएगा, ये जेड वन हो जाएगा, इसके करस्पॉन्डिंग फाइव वन आएगी। तो फाइव वन आएगी कितनी, फाइव वन कितनी आएगी, टेन फाइव वन जो लिखने जाएंगे हम लोग तो ten root three by ten, ten root three by ten कितनी हो जाएगी, रूट थ्री हो जाएगी। इसका मतलब फाइव वन कितना आ जाएगा, फाइव वन सिक्सटी डिग्री आ गया। इसका मतलब इसका एंगल फाइव वन सिक्सटी डिग्री आ गया। सेकंड की बात करें जेड टू, ध्यान देंगे जेड टू जब सॉल्व करने जाऊंगा तो क्या लिखूंगा मैं, एक तो आर है, आर लिख दिया हमने इंपिडेंस ट्रायंगल बनाने के लिए, आर कितनी है इसकी R two, R two twenty है। और एक्स सी अब नीचे की तरफ लिखना पड़ेगा, एक्स सी, एक्स सी इधर हो गया, एक्स सी कितना हो जाएगा, एक्स सी इसको लिख दिया, ये value one by omega C होगी, वन बाई ओमेगा की वैल्यू कितनी है हंड्रेड है, और सी की वैल्यू कितनी है, सी की value root three by two है, तो रूट थ्री बाई टू हो गई, सही है। माइक्रोफैराड में है वो सब, वो भी हेनरी में थी, root three by two microfarad दिया गया है ना, तो माइक्रोफैराड में ten to the power minus six एक और लिखना पड़ेगा। तो क्या आ जाएगी वैल्यू देखो, तो ये ten to the power minus four हो जाएगा कि ये ten to the power minus four हो जाएगा, सही है ना, सही लिखा है, सब कुछ सही लिखा हुआ है। One by omega C, omega hundred है, ठीक है। टू ऊपर चला जाएगा, two divided by root three हो गया, और ये ten to the power minus four बचेगा, ten to the power minus four. तो इसके लिए जेड की वैल्यू तो ये वाली होगी जेड टू, ये वाला एंगल अपने को कैलकुलेट करना है फाइव टू, तो टेन फाइव टू लिखने जाएंगे तो क्या लिखेंगे, टेन ऑफ फाइव टू जो आएगी वो कितनी आएगी, X C divide by twenty, तो two into ten to the power four divided by root three X C हो गया, divide by R twenty. Solve करेंगे देखो तो ये टू से गायब हो गया ten, ten to the power three by root three ये आ गया। तो एंगल कैलकुलेट करना इजी नहीं होगा, एंगल को कैलकुलेट करना यहाँ से इजी नहीं होगा। अगर वन बाई रूट थ्री आती, अगर ये अपने को किस में दिया गया होता, मिली फेराड में दिया गया होता, तो ten to the power minus three लिखते इसको। अगर इसको मिली फेराड कर दिया जाए, इसको मिली फेराड कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा देखो तो हंड्रेड हो जाएगा, ये ten to the power minus three हो जाएगा, तो ये ten to the power minus one होगा, ये ten to the power minus one होगा। तो ten to the power minus one होगा तो क्या हो जाएगा, ये वाला जो हो जाएगा two into ten to the power one हो जाएगा ऊपर जा कर के, डिवाइड बाई रूट थ्री, और ये टेन से टेन कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ वन बाई रूट थ्री बचेगी। हाँ, तो वहाँ पर क्या होना चाहिए, वो मिली फैराड होनी चाहिए। तो tan phi two one by root three, इसका मतलब फाइव टू क्या हो जाएगी, थर्टी डिग्री। ध्यान दे, अब दोनों के करस्पॉन्डिंग एक हॉरिजॉन्टल लाइन से ऊपर की तरफ सिक्सटी डिग्री और एक हॉरिजॉन्टल लाइन से नीचे की तरफ थर्टी डिग्री, तो दोनों फेज डिफरेंस कितनी हो जाएगी, डेल्टा फाई की जो वैल्यू आएगी वो phi one plus phi two, sixty plus thirty degree, ये नाइन्टी डिग्री फेज डिफरेंस होगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट प्रॉब्लम की बात करते हैं, नेक्स्ट प्रॉब्लम डिस्कस कर लिया जाए। क्वेश्चन नंबर इलेवन डिस्कस करते हैं। तो इलेवन नंबर क्वेश्चन में क्या बोला गया है, एक EMF of 20 volt is applied at t equal to zero to a circuit containing in series 10 millihenry inductor and 5 ohm resistor. The ratio of current at time t equal to infinity and at time t equal to 40 second is close to. Clear है। अपने को एल आर सर्किट की बात की जाए, ये एल आर सर्किट हो गया, ये एल, ये आर, इसको कनेक्ट किया है वोल्टेज सोर्स से, ये सोर्स को अभी ओपन रखा था, टी इक्वल जीरो पर स्विच को क्लोज किया गया। कितनी वोल्टेज अप्लाई की गई थी, ट्वेंटी वोल्ट। इंडक्टर कितना दिया गया था, एल लिख लेता हूँ टेन मिली हेनरी, इसका मतलब ten to the power minus two, और आर दिया गया है फाइव ओम। करंट की इक्वेशन की बात करें, किसकी वैल्यू पूछी गई है, करंट, तो आई की बात करेंगे। करंट एट इन्फिनिटी, इन्फिनिटी पर इंडक्टर कैसा बिहेव करेगा, स्मूथ वायर की तरफ बिहेव करेगा, तो आई इन्फिनिटी पर कितनी हो जाएगी, डायरेक्टली वी बाई आर हो जाएगी, ट्वेंटी डिवाइड बाई फाइव हो गई, फोर एम्पियर करंट होगी। और करंट का पूछा गया है t equal to forty second पर पूछा गया है, तो t equal to forty second के लिए करंट की इक्वेशन लिखनी पड़ेगी, V by R twenty by five into one minus e to the power minus t by tau, ऐसा लिखना पड़ेगा।
और कितने टाइम पर पूछा गया, I at 40 second, I at 40 second क्या हो जाएगा, 4 into one minus e to the power minus of T कितना हो गया 40, टाउ कितना हो जाएगा, टाउ की वैल्यू लिखने जाएंगे तो L divide by R, L कितना है ten to the power minus two, R कितना है 5, तो ten to the power minus two by five, five ऊपर चला गया। सॉल्व करेंगे तो 4 into one minus e to the power minus of, ध्यान दीजिए 200 हो जाएगा क्या, 40 into five, forty into five two hundred हो गया, ten to the power minus two है तो टू, टू हंड्रेड यानी कि two into ten to the power four हो जाएगी, तो बहुत ही ज़्यादा स्मॉल आ जाएगा। डिवाइड करेंगे तो ए वन के यानी कि बहुत ही अप्रॉक्स टू जीरो आ जाएगी ना, तो डिवाइड करेंगे तो 1 के आसपास में, 1 के जस्ट पास में आएगा। तो I at infinity divide by I at, at 40 second लिखना पड़ेगा कितना, 4 divide by 4 into one minus e to the power minus two into ten to the power four, ये अप्रॉक्सीमेटली 1 के पास में ही आएगी और सबसे पास में तो यही है, 1 से कम नहीं आने वाली है, 1.5 के पास में भी नहीं आने वाली, 1.06 आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा। एक्चुअल वैल्यू जब सॉल्व करेंगे शायद आप, शायद एक्चुअल वैल्यू जो इसकी आ रही है, एक्चुअल वैल्यू जो इसकी आ रही है वो आ रही है कितनी, 1.06। आप सॉल्व करके देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं मैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया अपने को वोल्टेज की इक्वेशन दी गई है और करंट की इक्वेशन दी गई है अपने को। आगे क्या पूछा गया है, the average power consume by the circuit, कितना एवरेज पावर कंज्यूम किया जाएगा और वाटलेस करंट की बात करनी है, सही है। तो एवरेज पावर की बात करते हैं, पावर की वैल्यू कितनी होती है, V R M S I R M S cos phi. V R M S कितना हो गया hundred by root two, I R M S कितना हो गया twenty by root two into cos of phi. Phi कितना है, ध्यान दे ये साइन थर्टी टी है और ये sine of thirty T minus pi by four, यानी कि यही तो अपने पास कॉस फाई है जो कि पाई बाई फोर हो गया। सॉल्व करेंगे कितनी हो जाएगी, देखो ये 10 से कैंसिल आउट हो जाएगा, 2 हो गया ना 10, तो ये 1000 कॉस फाई की value one cos forty five degree one by root two, यानी कि ये थाउजेंड बाई रूट टू हो गई, थाउजेंड बाई रूट टू ही लिख देता हूँ मैं, ऑप्शन में वैसा ही दिया गया है, thousand divide by root two, thousand divide by root two यही ऑप्शन है। आगे अपने को वाटलेस करंट, ऑप्शन यही से हो जाएगा, लेकिन वाटलेस करंट फाइंड कर लेते हैं। आई वाटलेस फाइंड करने जाएंगे तो क्या लिखेंगे, कितनी करंट यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू है 20 इंटू 20 करंट हो गया, उसकी पीक वैल्यू है वो 20 इंटू उसकी आरएमएस वैल्यू अपने को लिखनी पड़ेगी। आरएमएस वैल्यू अगर फाइंड करने की बात करें तो आई वॉटलेस आरएमएस लिखने जा रहे हैं हम लोग, तो 20 by root two into sine of 45 degree और साइन 45 डिग्री 1 बाई रूट टू होगी, सॉल्व करेंगे 10 एम्पियर आ जाएगी, बी ऑप्शन हो जाएगा। तो वॉटलेस करंट के ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो वॉटलेस करंट का कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, क्वेश्चन नंबर 13 में ध्यान दिया जाए कि एक आर्क लैंप दिया गया। आर्क लैंप का मतलब अपने को रियल इंडक्टर मान लेना है, यानी कि उसके पास कुछ इंडक्टेंस भी होगी, कुछ उसमें रेजिस्टेंस भी होगी। Requires a direct current of 10 ampere at 80 volt to function. ठीक है, एक इंडक्टर हो गया अपने पास, इसको कितनी वोल्टेज अप्लाई करनी पड़ रही है, 80 वोल्ट अप्लाई करना पड़ रहा है। ठीक है, If it is connected to a 220 volt 50 hertz AC supply, the series inductor needed for it to work is closed to. ठीक है, इसको वर्क करने के लिए कितना सीरीज इंडक्टेंस की, इस इंडक्टेंस की रिक्वायरमेंट की वैल्यू बतानी है, एल कितनी होगी पहले ये सोचना है अपने को, इसको वर्क करना है तो यानी कि इसके अक्रॉस 10 एम्पियर करंट बाद में भी फ्लो करना चाहिए जब हम लोग वोल्टेज सोर्स 220 वोल्ट अप्लाई करें तो। यानी कि अगर हम अपने पास ये इंडक्टर हो गया, ये रेजिस्टेंस हो गई, इसको अगर, इसको अगर मैं अप्लाई करूँ एक वोल्टेज सोर्स एसी वाला भी जो कि 220 वोल्ट आरएमएस वाला है, तो इसके अक्रॉस क्या होनी चाहिए, करंट कितनी जानी चाहिए, 10 एम्पियर ही, तभी ये वर्क डन, वर्क करेगा। इसमें करंट 10 एम्पियर जा रही है, तो यहाँ पर भी 10 एम्पियर होना चाहिए, यहाँ पर भी करंट की वैल्यू 10 एम्पियर होनी चाहिए। क्लियर है। तो अपने को इस इंडक्टेंस की वैल्यू की रिक्वायरमेंट है। यहाँ पर सिर्फ मान लेता हूँ कि यहाँ पर इंडक्टर नहीं है, सिर्फ क्या है, रेजिस्टेंस है। ये आर्क लैंप है, आर्क लैंप ही बना देता हूँ मैं, मैं, मैं लैंप ही बना देता हूँ, सही है। तो उसमें 10 एम्पियर करंट जानी चाहिए, तो इसमें भी 10 एम्पियर करंट जानी चाहिए। तो इस एल की रिक्वायरमेंट की वैल्यू पूछी गई है। इस आर की वैल्यू मालूम हो गई अपने को, इसका कुछ रेजिस्टेंस आर होगा, इस आर की वैल्यू कितनी होगी, वोल्टेज उसके अक्रॉस 80 है और करंट 10 एम्पियर जा रहा है, तो V equal to I R से, V equal to I R से आर की value V divide by I, 80 divide by 10, ये 8 हो जाएगी आर की वैल्यू, 8 ओम, ये 8 ओम हो गया। अब इसमें करंट कितनी जानी चाहिए, 10 एम्पियर। जेड की वैल्यू लिख लेते हैं, पहले जेड लिखने जाएंगे तो क्या लिखेंगे, square root of XL square plus of 8 square.
सही। करंट कितना होगा, आई कितना होगा, 220 वोल्ट अप्लाई किया गया है, डिवाइडेड बाई जेड करना पड़ेगा, I equal to V divide by Z, और ये कितना होना चाहिए, 10 होना चाहिए। तो यहाँ से जेड की वैल्यू आ जाएगी 22 हो गई, और जेड की वैल्यू फाइंड की है वो square root of XL square plus eight square है। सॉल्व करें और भी सिंप्लीफाई करें इसको हम लोग, अगर इसको और भी सिंप्लीफाई करें तो लिख सकता हूं मैं, दोनों साइड स्क्वायर कर लिया, 484 equal to XL square plus 64, तो एक्सएल स्क्वायर कितना हो गया, 420 हो गया, सही ना। तो एक्सएल की वैल्यू, एक्सएल की वैल्यू जो हो जाएगी रूट ऑफ 420, और एक्सएल को ओमेगा इंटू एल लिख सकते हैं, ओमेगा इंटू एल लिख सकते हैं, तो रूट ऑफ 420, 420 यानी कि 20 से ज़्यादा होगा और 21 से कम, इसको 20.5 लिख देता हूँ मैं, 20.5 के अप्रॉक्स में आएगा ये। ओमेगा की वैल्यू 2 पाई एफ लिख दूँ क्या, 2 पाई एफ की वैल्यू 50 लिखी गई है, ये एल हो गया 20.5। सॉल्व कर लो अब आगे कितनी हो जाएगी एल की वैल्यू, 20.5 डिवाइडेड बाई 100 पाई, 100 पाई। सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगी। आंसर जो आ रही है शायद ए ऑप्शन आ रही है, आप सॉल्व करके देखेंगे आंसर आ जाएगी अपने पास। क्लियर है, सॉल्व हो जाएगा अपने पास। ऑप्शन जो आ रही है ए ऑप्शन आ रही है, 80 हेनरी तो हो ही नहीं सकता है। एल की वैल्यू देखिए 20 डिवाइड बाई 300 टाइप का है, 20 डिवाइड बाई 300 टाइप का है, सॉल्यूशन जो आ जाएगी कुछ इस टाइप का आ जाएगा। क्लियर, 2 डिवाइड बाई 30 टाइप का जैसे ऐसा ना है, 20 डिवाइड बाई ये 300 जैसा हो जाएगा, 300 हो जाएगा, सही। कितनी आ जाएगी 2 बाई थर्टी, इसका मतलब 1 बाई फिफ्टीन जैसा हो जाएगा। 15 को डिवाइड करना है, 15 से डिवाइड करना है, वन पॉइंट जीरो जीरो देकर जीरो, फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी कुछ ऐसा आ जाएगा, पॉइंट जीरो के बाद ही आएगा, पॉइंट जीरो सिक्स फाइव भी हो सकता है क्या, वो एक्चुअल में डिवाइड करके आप देखेंगे कौन सी वैल्यू आती है। मैं ये वैल्यू नहीं लिखता हूँ, आपको सिर्फ वैल्यू सॉल्व करनी पड़ेगी, कौन सी, 20.5 डिवाइडेड बाई 100 पाई की वैल्यू सॉल्व करनी पड़ेगी। क्लियर। नेक्स्ट प्रॉब्लम की बात करें हम लोग, क्या बोला गया कि एलसीआर सर्किट दिया गया है, what will be the reading of resistor and ammeter, what will be the reading of volt ammeter and resistor. Resistor क्यों बोल रहा है, वोल्ट मीटर लिखना चाहिए, यहाँ पर वोल्ट मीटर लिखना चाहिए क्योंकि ऑप्शन दी गई है वोल्ट में, ये रजिस्टर नहीं लिखना चाहिए, वोल्ट मीटर लिखना चाहिए।
What will the reading across resistor, ऐसा पूछना चाहिए, अक्रॉस रजिस्टर। ये वी आर की वैल्यू क्या होगी, across reading of voltage across resistor, इस वी आर की वैल्यू, वी आर की वैल्यू बतानी है अपने को और इस ए मीटर की रीडिंग बतानी है। ध्यान देंगे अपने को इंपिडेंस ट्रायंगल मालूम है, इंपिडेंस ट्रायंगल, और ध्यान देंगे तो नेट वोल्टेज जो अप्लाइड वोल्टेज लिखते हैं, वी अप्लाइड का स्क्वायर जो लिखते हैं हम लोग, ये V R square plus V L minus V C का स्क्वायर लिखते हैं हम लोग। क्लियर है? कैसे ही आ गया सर? वो इंपिडेंस ट्रायंगल कहीं हर एक कंपोनेंट को करंट से मल्टीप्लाई कर दिया। वी अप्लाइड कितनी है? 220, 220। वी एल और वी सी की वैल्यू सेम दी गई, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे तो ये वी आर का स्क्वायर हो जाएगा, तो वी आर की वैल्यू भी 220 ही हो जाएगी। ऐसा ऑप्शन एक ही दिया गया है, डी ऑप्शन हो जाएगा। अपने करंट की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, इन दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दे रहे हैं, इसका मतलब इन दोनों में एक्सएल और एक्सी की वैल्यू सेम होगी। Since V L equal to V C, this imply I into XL equal to I into X C, दोनों इक्वल होंगे, यानी कि एक्सएल और एक्सी इक्वल होंगे। तो जेड की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? सिर्फ आर के इक्वल हो जाएगी। तो करंट जो लिखते थे 220 applied voltage divide by Z, तो 220 डिवाइड बाई अप्लाइड वोल्ट, Z कितनी है, जेड कितनी है आर के इक्वल 100 हो गई, तो ये 2.2 एम्पियर हो जाएगा। तो 2.2 एम्पियर डी ऑप्शन हो जाएगा। कैलकुलेशन इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, क्या बोला गया है? An LCR circuit as shown in the figure is connected to a voltage source VAC. AC voltage से कनेक्ट किया गया है। इसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी कितनी है? इसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी कितनी है? ओमेगा है। इसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा है। कुछ फ्रीक्वेंसी के अंदर ये ओमेगा वेरी किया जा सकता है। The frequency at which the voltage across the resistor is maximum, ये वोल्टेज की वैल्यू मैक्सिमम करनी है। इसका मतलब मैक्सिमम तभी होगा वोल्टेज जब resonance हो रहा होगा, तब सर्किट में करंट मैक्सिमम होती है, तो इसके अक्रॉस वोल्टेज मैक्सिमम हो जाएगा, क्योंकि voltage across resistor I into R लिखेंगे, आर तो फिक्स है, इसके अक्रॉस वोल्टेज मैक्सिमम तब होगा जब इसमें करंट मैक्सिमम फ्लो हो। और since series L C R circuit है तो मैक्सिमम करंट तब फ्लो करेगा जब इसमें resonance हो जाएगा, यानी कि resonance का कंडीशन एक्सएल की वैल्यू एक्सी के इक्वल ऐसा होना चाहिए। इसका मतलब ओमेगा की value one by root L C होनी चाहिए। क्या पूछा गया है? फ्रीक्वेंसी की वैल्यू, इसका मतलब omega equal to two pi F लिख सकता हूं मैं, वही फ्रीक्वेंसी अपने को पूछी गई है। सारी वैल्यू मालूम है, क्या मालूम हो जाएगी एफ की value one by two pi root of L into C. मैं सॉल्व नहीं करूंगा, आप खुद से सॉल्व कर लेंगे, वैल्यू सारी कुछ मालूम है अपने को, वैल्यू सॉल्व हो जाएगी। क्लियर है यहाँ तक कॉन्सेप्ट? बहुत ही सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है। नेक्स्ट प्रॉब्लम डिस्कस किया जाए तो इस प्रॉब्लम को देखते हैं तो हम लोग क्या बोला गया क्वेश्चन में, एक पावर ट्रांसमिशन लाइन दी गई है, feeds input power and 2300 volt to a step down transformer. ठीक है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, इनपुट वोल्टेज कितना है, वी इनपुट हो गया अपने को, वी वन हो गया, वी इनपुट हो गया कितना, 2300 वोल्ट। एक ट्रांसफार्मर को फेड किया जा रहा है with its primary winding. Primary winding कितना हो गया, N of P, N P जो हो गया अपने पास 4000। The output power is delivered at 230 volt. V output कितना हो गया, वी आउटपुट जो हो गया अपने पास वो 230 वोल्ट हो गया, सही है। If the current in the primary of the transformer is 5 ampere, इसमें दिया गया आई प्राइमरी दिया गया अपने को 5 ampere and its efficiency is 90%, the output current would be. ठीक है, आउटपुट करंट फाइंड करनी है अपने को, इफिशियंसी अपने को दी गई है, प्राइमरी वाइंडिंग के रेशियो दी गई है। सिंस इफिशियंसी इक्वल टू होती कितनी है, output divide by input, output divide by input, यही ना, output power divide by input power, और ये वैल्यू 0.9 दी गई है, तो आउटपुट मालूम हो गई कि आउटपुट कितनी हो गई, 0.9 इंटू इनपुट पावर। इनपुट पावर को लिख सकता हूँ क्या कि input voltage input into input current, तो 2300 इंटू 5 ऐसा लिख सकता हूँ, ये आउटपुट पावर हो गई। और आउटपुट पावर को लिख सकते हैं output voltage V output into output current I output, ये कितना हो जाएगा 0.9 इंटू 5 कितना हो जाएगा, ये 4.5 हो जाएगी, 45 लिख देता हूँ इसको इंटू 230 लिख देता हूँ। आउटपुट वोल्टेज कितनी है, 230 है क्या, तो आउटपुट करंट मालूम हो गई क्या, कितनी, 45 एम्पियर होगी क्या, ऑप्शन बी हो गया। सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट प्रॉब्लम डिस्कस कर लिया जाए, सिर्फ अपने को इफिशियंसी वाला कंसीडर करना था। हाँ, अगर टर्न रेशियो दे दी जाती तो डायरेक्टली मालूम हो जाता अपने को, टर्न रेशियो अगर दे दी जाती तो डायरेक्टली मालूम हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम लोग, बोला गया कि in oscillating LC circuit, LC circuit की बात की जा रही है, यानी कि एलसी ऑसिलेशन की बात की जा रही है। The maximum charge on the capacitor is Q. ठीक है, ये कैपेसिटर हो गया अपने को, ये अपने को इंडक्टर हो गया, स्विच को क्लोज कर दी गई है। मैक्सिमम चार्ज इस पर क्यू है, यानी कि एनर्जी मैक्सिमम कितनी हो गई, मैक्सिमम एनर्जी कितनी है, ये एनर्जी हमेशा कांस्टेंट रहेगी, कितनी, Q square by two C. आगे क्या बोला गया है, the charge on the capacitor when the energy is stored equally between the electric and magnetic field, यानी कि जब दोनों में एनर्जी इक्वल होगी तब अपने को फाइंड करनी है कि इस पर चार्ज की वैल्यू कितनी होगी। ठीक है, दोनों में एनर्जी इक्वल होगी, इसका मतलब हाफ हाफ एनर्जी, इसका मतलब चार्ज एनर्जी ऑन कैपेसिटर कितनी हो जाएगी, एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो जाएगी, हाफ ऑफ यू मैक्सिमम, यही ना, हाफ एनर्जी वहां चली गई। मान लेते कि उस टाइम पर चार्ज की वैल्यू क्यू रही होगी कैपेसिटर पर, तो Q square by two C हो गया, और एक इसके equal half into U maximum Q square by two C. Two C और टू सी गायब हो जाएगा, क्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, Q divided by root two आ जाएगी। सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत ही इजी। तो सिंपल सा जो भी हमने डिस्कस किए हुए क्वेश्चन, बहुत ही अच्छे अच्छे प्रॉब्लम आ भी चुके हैं और चांसेस हैं कि इसी टाइप के प्रॉब्लम आएंगे भी। क्लियर है? तो सारे प्रॉब्लम एक बार अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे। मोस्टली वही प्रॉब्लम मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मोस्टली वही प्रॉब्लम काउंट किए जा रहे हैं जो कि जेई के एग्जाम में आपको पूछे जा चुके हैं। रिसेंटली जो एग्जाम में पूछे गए उसी क्वेश्चन की बात की जा रही है। और भी सारे आप प्रॉब्लम प्रैक्टिस करेंगे। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की बात करेंगे। क्लियर? तो आज की क्लास में हम लोग यहीं तक लास्ट करते हैं। थैंक यू, जय भारत।